ओके देवी और सजनोर हमाँ पहुँच चुके हैं इस जर्णी के आखिरी अध्याई में जो की है मैंगलोर से बैंगलोर की जर्णी और मैं इस जर्णी के लिए इसलिए बहुत जादा एक्साइटेड हूँ क्यूंकि आज हम लोग ट्रैवल कर रहे हैं विस्टाडूम कोच मे हमारी ट्रेन जो है 16516 कारवार एक्स्प्रेस जो की कारवार से चल करके बैंगलोर तक जाती है यहाँ पे इसका डिपार्चर टाइम जो है वो साड़े ग्यारा है लेकिन ये ट्रेन दस चालिस में ही मैंगलोर पहुँच जाती है तो हमें अच्छा कासा टाइम मिल जाएग कि भाई अंदर जाएं ट्रेन को एक्स्प्लोर करें सारी कोचेस को देखें और थोड़ा बहुत नाश्ता भी कर लें क्योंकि मेरे होटल में फ्री ब्रेकफास्ट थानी और मैं भूके पेट हलका फुल का जो बिस्किट थी वो खाकर के स्टेशन पे आ गया तो स्टेशन मे हैं जिसपे की गुड्स ट्रेन एक खड़ी होती है तो आएए अब यहां से अपना व्लॉग शुरू करते हैं और वॉइस ओवर खतम करते हैं जी चंगा फिर तस्क्रेन भाई तस्क्रेन ये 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 और विथ स्लाइडिंग दोर्स कर्वड वन बाहर चलते हैं इंजन की कप्लिंग हो चुकी है और कुछ मेह तपून जांकारिया देनी है आप वो विस्टा डूम के बारे में बहुत को ने दिया है मैं डिमेरिस बताऊंगा मेरिस बात में बात करेंगे दिमेरिस बात करते हैं तो आएए गाईज विस्टा डूम के जो सबसे प्रमुक चीज है वो ये पैनॉर्मिक व्यू वाला एरिया इसकी दिमेरिस के बारे में बात करते है अगर आप बैंगलौर से बैंगलौर मतलब की कारवार से ये श्मतपुर की जर्फ जा रहे हैं तो यहां पर कोई विव ही नहीं है तो यह वाला एरिया तो वेस्ट है और यह वाला वेस्ट इस कोच के लिए नहीं है इसका जो दूसरा कोच है इवी टू उसका भी यही आल है सो मेरा तो EV1 है इसके पीशे जेनरेटर का आ रहे है और EV2 जो लोकोमोटिव से बिलकुल चिपका हुआ है उसका भी यही है तो यह तो पहली डिमेरिट हुई अगर आप इस तरफ से जा रहे है फ्रम मैंगलौर टू बैंगलौर अब यह देखिए यह वाला जो कोच है इसक का भी जो पैनयॉर्मिक वियू है वो आगे की तरफ है और उसको लोकोमोटिव ने बलौक कर रख़़जा है तो यह देखिए पीछे वो रा उसका पेनॉर्मिक वियू वाला केबिन और वो आगे लोकोमोटिव ने ब्लॉक कर रखा है दूसरा की भाई इस कोच में अपनी पैंट्री तो है लेकिन कुछ खाना वाना बेचने के लिए आते नहीं है और सबसे आगे लगने के कारण भाई आपको बहुत पीछे जाना पड़ता है प्लैट्वार्म पे खाना ढूंडने के लिए इनके पास मैगी रहता है और चाय का प्रबंद रहता है इनर वाली पैंट्री है वो इस पे पहुच नहीं पाती है क्योंकि बीच में जनेरेटर कार है और सबसे बड़ी बात है कि 48 लोगों के लिए सिर्फ दो वाश्रूम है वहाँ पे चेर कार में 72 के लिए देर आर फोर वाश्रूम और यहाँ पे सिर्फ दो वाश्रूम है क्योंकि दूसरी साइड वाले में पैनार्मिक वाला कैबिन है उदर वाश्रूम तो है नहीं अब मैंने बता दिया आपको वाश्रूम की डिमेरिट पेनॉर्मिक व्यू की डिमेरिट और कोच एस इंटरकनेक्टेट नहीं है तो उसकी वज़ा से एक ये भी दिक्कत है हाँ बाकी अच्छी फीचर्स हैं कि वाश्रूम काफी अच्छा है स्लाइडिंग डोर्स हैं और अल स्लाइड विस्टा डोम का फाइडा उठाए बंदा सिफ साइड ग्लास ते अभी इंजन अटैच हुआ यहां पे और इसकी चैबिन वीव से ऐसा आएगा पूर्ट इंजन की हेडलाइट जलती भी दिखेगी बस तो आड़ इस अप्रोब्लम है ताइम अपडेट इस लेव व्यू मिलने वाला है डबलुडी पी फोर केजिम शडगा और यह व्यू रहेगा यहां से भाइब बढ़िया लोको मोटिव देखो साइड से दिख जाएगा कुछ सामने तो भाइज सीन खराब है चले फिर भी उदास नहीं होते हैं सफर को एंजोई करते हैं याद कोई बात नहीं लेकिन आप लोगों को एक सजेशन दे रहा हो कि बैंगलोर से बैंगलोर आईएगा इन्विस्टरों मज़ा आ जाएगा पैसा मज़ा निया पाइसा वापिस कर अच्छा एक चीज में मैं वो एक साइड की आगया एक अच्छा डिसीजन तो आप इस कोच से उस कोच के बीच में जा सकते हैं यह ठोड़ा तक करेक्षिन है जो करना चाहूँगा बाकी सब डिमेरिट वैसे ही है यह एक है कि हाँ आप चार वाश्रूम हैं दो कोच इसको मिला करके और एक और इंपो और इस बार मैं सीधा शुरू करूँगा सुब्रमानियम रोड से सुब्रमानियम रोड से इसको जर्नी को शुरू किया जाएगा और ज्यादा तर जो शूट करूँगा मैं वो इंस्टा 360 से होगा या और अपर अपने अक्शन कैमरा से इंस्टा 360 इसलिए क्योंकि एक तो वो वाटर प्रूफ है और जाधा वाइडर व्यू कैप्चर करेगा और अक्शन कैमरा से और सुब्रमानियम रोड से सकलेशपूर तक का ही वीडियो बनाऊगा क्योंकि बाठी तो नॉर्मल प्लें रेल्वेय ट्रैक्स है और ऐसा कोई घाट सेक्शन है नहीं तो आईए श और उना नहीं तेनी है तो य जा रिक्शन है पुमानियम तुमान य चे आईए रव ilाजियो ।।॥।।। आठे झाल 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 सब्रमन्यम रोड यहां पे जो बैंकर्स हैं वो पीछे अटैच होंगी इस पे और फिर यहां से ट्रेन चड़ाई पे चड़ेगी तो पुश पुल ट्रेन हो जाएगी पीछे से धक्का लेना और आगे सरी खीशना बहुत ही सुन्दर स्टेशन है यार क्या ग्रीनरी है स्टेशन की मतलब जबरदस्त क्या ही ग्रीनरी है भाई बहुत पतला प्लेटफॉर्म है लेकि अच्छी खासी ग्रीनरी है मज़ा आ जाता है यहां पे पत्ते उत्ते कितने साफ हैं आर यह देखो क्या साफ पत्म है लेकिन एक राज की बात बताता हूँ मैं जैसे अभी मालो ट्रेन उस डिरेक्शन में मूव कर रही है फॉर्वर डिरेक्शन में देखिए उधर लोकोमोटीव है देखेगा नहीं देखेगा दिख जाएगा यह देखेए यह है लोकोमोटीव तो मैंगलोर से बैंगलोर जाते टाइब ना ट्रेन की डिरेक्शन के इसाब से आपको लेफ्ट में खड़ा रहे ना क्योंकि लेफ्ट में आएगे सारे गाड़ इसलिए भाई अभी ना मैं आ गया हूँ बाहर और तक्रीबन एक डिर घंटे में दर्वाजे तो खड़ा रहोगा जितना हो सकेगा उतना फोटेज दिखाऊँगा उधर से आते टाइम तो पता नहीं था यह तो मैं दूसरी साइड खड़ा हो गया था जिस साइड इस तरह के दिवाल है इस बार भाई इस शुरू से ही दर्वाजा लूट करके खड़ा रहना है तो आपको बता दिया जो कैबिन है उसका तो कोई फाइदा है नहीं जो फाइदा वो दर्वाजे का है हाला कि बारिश हो रही है लेकिन फिर भी भाई दर्वाजा पकड़ के रखना फोन की व्लॉगिंग बन दिया पर अब इस्टा 360 के खेल शुरू होगा सारा व्लॉगिंग ठाइदा लिए के खेले कार्ट वाय व्लॉगिंग धनिशुरूयो जए नएध़ ज़िएला के थेले लेखने लेखने के एले लेकिन सार्ची Yap कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दोका है कर दो कि अपया है कर अए फबंगा कर दो कि का ओक अाया है कर दो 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 कर कर दो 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 झर जार कर दो कारवार ट्रेन बिली है अप लग भी त्रेन भी को अप संवारो मैंगलूरू अर यह हमारी जिल लग है विछ इस कमि दॉप रॉम अर्शी जिल महांग भी चाहिए बश्यत्व है कि वीश्वंथ्व भी लग लग देया है प्सक्राव में पूस्टाव लाए वाई मदा आरा, इस बास सही डिरेक्शन में खड़ाओ ना विस्टरोम वर्सिस विस्टरोम, वाई चल दी रो नो वाई चल दी रो नो वर्सियोरी वाई मौझ चल्ड़ड़भी Yes चुब औो दो फुब झाल इजर का नदारा देखो यार वह भाई वह भाई वह बड़ी अफुला वाटर पॉल्ट वाटर पॉल्ट इस प्योर लाइट इस प्योर लाइट अजर लाई अजर लाई वह प्योर वह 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 व और भाई मेरे इस साइड रहने वाली डिसीजन को देख करके बहुत सारे लोग मेरे दर्वाजे पे आकर के फोटो खीजने की कोशिश करते हैं लेकिन आगे जाकर के एक बड़े ही धीट अंकल आते हैं बहुती दिर्व निश्चे के साथ जो मुझे थे केल धकाल की घुशी जाते हैं फाइनली ये लोग तो फिर भी फोटो खीचते हैं और चले जाते हैं लेकिन आगे जाकर कि आप देखोगे कि बहुत धीटंक लाएंगे और भाई धक्का दे देगे हलके हलके से gap बना बना करके वो घुच जाएंगे बिलकुल लेकिन भाई ये सही decision था जितना मैं maximum capture कर पाया उतना आप लोगों के लिखिया है तो नजय करी इस विखोगों कर दो देखिया है और गाइज यहां से एंट्री हो जाते है हमारे धीट अंकल की जैसा कि आप देख सकते हैं कि अब यह दर्वाजे के एक हैंडल पर पहुंचे हैं और धीरे धीरे यह मुझे हिलाते वे टरकाते वे दर्वाजे पर कबजा कर लेंगे धीरे धीरे लेकिन तब तक मैं बहुत ऐसी फूटिजस ले चुका हूँ और घाट के 57 टेनल्स में से 38 ट तक एता हैंडल यह मनेख देडिया यह मनेख देडिया गइस देडिया यह मैंख देडिया यह रहाएंगा यह यह बाट्या झाल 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 झाल